नमस्कार दोस्तों, welcome to StudyIQ judiciary. दोस्तों आज के अपने सेशन में हम पढ़ेंगे भारत के कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री की एक one of the most important and most significant judgment, that is Kesavananda Bharati versus state of Kerala. एक ऐसी जजमेंट जिसने सही मायनों में भारतीय संविधान की सुप्रीमेसी को स्टैब्लिश किया। एक ऐसी जजमेंट जिससे निकलती है बेसिक Structure Doctrine, जिसने न केवल भारत में बल्कि दुनिया भर में अपनी छाप छोड़ी। आज हम देखेंगे कि केशवानंद भारती के इस केस के पीछे का इतिहास क्या था, क्या कारण बने इस जजमेंट के आने के, और इससे जो बेसिक Structure Doctrine निकली उसका क्या मतलब है, उसके क्या आयाम है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों कि studyiq लेकर आया है StudyIQ judiciary, एक ऐसा डेडिकेटेड चैनल उन सभी लोगों के लिए जो कि या तो judiciary की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी अन्य लीगल एग्जामिनेशन जैसे कि एपीओ आदि की तैयारी कर रहे हैं या फिर लॉ कॉलेज एंट्रेंस एग्जामिनेशन जैसे कि क्लैट आदि की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप लीगल अवेयरनेस में भी विश्वास रखते हैं तो studyiq के इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले केशवानंद भारती केस तक पहुंचने के लिए क्या-क्या इवेंट्स हुए वो हम यहां पर समझ लेते हैं। स्टेप बाय स्टेप उन इवेंट्स को हम आज हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हमें देखने को मिलती है article sorry first constitutional amendment act, उसके बाद आता है शंकरी प्रसाद केस, उसके बाद आता है सज्जन सिंह केस, उसके बाद आता है गोलकनाथ केस, फिर ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट और फिर आता है केशवानंद भारती केस। लेकिन कभी भी कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट केस जो है वो किसी कानून के ऊपर ही हमें आता हुआ दिखाई देता है, यानी कि वहां पर कोई ना कोई कानून रहा होगा, कोई ना कोई लीगल प्रोविजन रहा होगा जिसके ऊपर सवाल उठाया गया होगा। वो जो लीगल प्रोविजन हमें यहां पर पढ़ना है वो है आर्टिकल 13। बेसिकली केशवानंद भारती केस जो है वो जुड़ा हुआ है अमेंडेबिलिटी ऑफ फंडामेंटल राइट्स। यहां पर जो बेसिक सवाल था वो ये था कि पार्लियामेंट के पास क्या फंडामेंटल राइट्स को अमेंड करने की, क्या फंडामेंटल यानी कि मौलिक अधिकारों में संशोधन करने की अनलिमिटेड पावर है। वही मेन सवाल उठता है केशवानंद भारती केस में। अब ये सवाल क्यों उठा? वो सवाल उठा आर्टिकल 13 के कारण। आर्टिकल 13 में ऐसा क्या लिखा है कि ये सवाल उठा कि क्या पार्लियामेंट के पास अनलिमिटेड पावर है to amend the fundamental rights? चलिए देख लेते हैं। आर्टिकल 13 में दो क्लॉज हमें यहां पर पढ़ने हैं अभी के लिए। पहला क्लॉज है, कहता है जी all the laws in force in the territory of India immediately before the commencement of this constitution in so far as they are inconsistent with the fundamental rights shall to the extent of such inconsistency be void. यानी कि इसमें कहा गया कि प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज जो हैं, यानी कि संविधान के लागू होने के पहले के जो कानून हैं, अगर उनमें से एक भी कानून ऐसा है जिसका कोई भी हिस्सा फंडामेंटल राइट्स के दायरे से बाहर जाता है, यानी कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन करता है, तो ऐसे कानून के उस हिस्से को हम क्या कर देंगे, वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। मान लीजिए देयर इज अ लॉ जिसमें 10 सेक्शन है, उन 10 सेक्शंस में से सेक्शन नंबर 4 जो है वो धर्म के आधार पर लोगों में भेदभाव करता है कि क्रिश्चियंस को ये और हिंदू को ये फैसिलिटी। अब ये क्या हो गया, आर्टिकल 14 यानी कि हमारे फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट जाता है। तो अगर ये प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है तो आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में ये कह दिया गया कि ऐसे कानून को हम क्या कर देंगे, हम वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। Judiciary उसका जुडिशियल रिव्यू करेगी, उस कानून का जुडिशियल रिव्यू होगा, judiciary उसको रिव्यू करके अगर वो वाकई में फंडामेंटल राइट्स का हनन करता है तो उसे क्या कर देंगे, वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। आर्टिकल 13(2 भी कुछ ऐसी बात करता है, बस फर्क क्या आ गया कि आर्टिकल 13(1 जो है वो प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज की बात करता है और आर्टिकल 13 क्लॉज 2 जो है वो पोस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल लॉज की बात करता है। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 क्या कहता है कि कोई भी स्टेट का कोई भी ऑर्गन, जैसे कि चाहे वो पार्लियामेंट है, चाहे वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है, या फिर कई बार एग्जीक्यूटिव भी कुछ कानून बनाती है, तो स्टेट की कोई भी ऑर्गन ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगी जो कि फंडामेंटल राइट्स को इन्फ्रिंज करे, यानी कि मौलिक अधिकारों का हनन करे। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 क्या कहा गया, the state shall not make any law. अब ये जो लॉ वर्ड है ना, इसे ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि इस लॉ शब्द को हम आगे भी इसे दोबारा कंसीडर करेंगे। State shall not make any law which takes away और abridges the fundamental rights. Okay, so अगर ऐसा कोई कानून बना दिया तो उसे क्या कर देंगे, वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। कौन करेगा void declare? Again judiciary declare करेगी वॉइड। अब क्या हुआ, judiciary इसे वॉइड डिक्लेयर करेगी। जब आर्टिकल 13 क्लॉज 1 एंड 2 हमने पढ़ लिया, अब हम पढ़ते हैं इसके बाद आर्टिकल 13 क्लॉज 1 एंड 2 के बाद फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट। अब हम इस स्टेप को पढ़ना शुरू करते हैं, इन स्टेप्स को पढ़ना शुरू करते हैं। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है, उसका बैकग्राउंड समझते हैं। देखिए, जब हम ब्रिटिशर्स के अंडर थे तो उस समय हम जानते हैं कि जमींदारी सिस्टम यानी कि जमींदारी प्रथा हुआ करती थी। उसमें होता क्या था कि मैक्सिमम जो जमीन होती थी वो जमींदारों के पास होती थी और बाकी मैक्सिमम जो लोग हुआ करते थे वो क्या करते थे, वो लैंडलेस लेबरर्स हुआ करते थे, उनके पास जमीन नहीं हुआ करती थी। ऐसे में एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, अनइक्वालिटी थी। हमें आज़ादी मिलती है, आज़ादी मिलने के बाद हमारी सरकारों ने सोचा कि अब इस सिचुएशन को ठीक किया जाए क्योंकि हमने सोशलिस्टिक पैटर्न अपनाया था, और क्या किया कि जमींदारी को खत्म करना है ऐसा हमने ठान लिया, लैंड रिफॉर्म्स लेकर आएंगे ऐसा हमने ठान लिया। लैंड रिफॉर्म्स लाने के लिए हम कानून लेकर आएंगे जिसमें हम लैंड सीलिंग कानून जिसको बोल देते हैं, जमींदारी एबोलिशन एक्ट भी हम उसको बोल देते हैं कि भाई हर व्यक्ति के ऊपर हमने एक सीमा लगा दी कि आप इससे ज़्यादा भूमि अपने पास नहीं रख सकते, अगर इससे ज़्यादा भूमि है तो वो आपसे ले ली जाएगी और छोटे जो, जो यहाँ पर किसान है उनमें बांट दी जाएगी। सो, कई सारी स्टेट्स ने ऐसे कानून लेकर आना शुरू किया जिसे हम जमींदारी एबोलिशन एक्ट्स बोल देते हैं।
अब दिक्कत ये हो गई कि ये जो लॉज थे, क्या थे ये सारे, ये सारे क्या हैं, लॉ हैं। ये सारे के सारे लॉज एक तरफ से तो अच्छा काम कर रहे थे कि जमींदारी को खत्म कर रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ से हमारे फंडामेंटल राइट्स के को इन्फ्रिंज कर रहे थे, उनके अगेंस्ट जा रहे थे। कैसे? देखिए आर्टिकल 19 क्लॉज 1 में राइट टू प्रॉपर्टी उस समय हुआ करता था, क्योंकि नया नया कानून बना था और ये 1950-51 की ही बात है। सो 1950-51 में हमें देखने को मिलता है कि right to property was still a fundamental right. Article 31 में भी राइट टू प्रॉपर्टी को हमसे इंश्योर किया गया था कि भाई आपके पास राइट टू प्रॉपर्टी होगा। लेकिन ये जो जमींदारी एबोल्यूशन एक्ट्स आ रहे हैं, ये क्या कर रहे हैं, ये हमसे हमारा राइट टू प्रॉपर्टी छीन रहे हैं। अब क्योंकि ये फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट जा रहे हैं, कौन से fundamental rights? Article 31 and article 19(1)(g के अगेंस्ट जा रहे थे, इसलिए हमारे जो ये, ये जो जमींदार लोग थे, इन्होंने क्या किया, इन्होंने इन कानूनों को टारगेट करना शुरू कर दिया, इनके खिलाफ हाई कोर्ट्स में पिटीशन डालनी शुरू कर दी अंडर आर्टिकल 226 कि भाई हमारे तो फंडामेंटल राइट्स छिन गए। अब बहुत सारी पिटीशंस जानी शुरू हो जाती हैं, हाई कोर्ट्स कभी उन पिटीशंस को एंटरटेन करके उन पट-, अ, कानूनों को निरस्त कर देते हैं, कभी नहीं करते हैं। अल्टीमेटली सरकार ने ये सारे झंझट को खत्म करने के लिए क्या किया, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेकर आया। फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के जो दो मुख्य प्रोविजन थे वो ये कि एक तो आर्टिकल 31 ए लाया गया, एक आर्टिकल 31 बी। ये दोनों ही जो, अ, आर्टिकल्स थे ये सरकार के, सरकार को अधिकार देते थे प्रॉपर्टी को एक्वायर करने का। खास करके आर्टिकल 31 बी जो है, आर्टिकल 31 बी जो है वो नाइन्थ शेड्यूल ले आया। नाइन्थ शेड्यूल में ये लिख दिया गया कि भाई ये एक शील्ड की तरह है, बेसिकली नाइन्थ शेड्यूल एक शील्ड, भाला समझ, वो ढाल समझते हैं आप, शील्ड उसकी तरह था ये। और इसमें लिख दिया गया कि जो भी कानून नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया जाएगा, चाहे वो किसी भी स्टेट के द्वारा पास किया गया कानून हो, जो भी लॉ नाइन्थ शेड्यूल यानी कि नौवीं अनुसूची में डाल दिया जाएगा, उस लॉ को judiciary रिव्यू नहीं कर पाएगी, उस लॉ के ऊपर judiciary अपनी तलवार नहीं चला पाएगी, उस लॉ को judiciary नहीं देख पाएगी कि ये फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहा है कि नहीं कर रहा। सो अल्टीमेटली क्या हुआ, ये जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था इसमें ये सारे प्रोविजंस लाए गए। अब हुआ ये कि लोगों ने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को ही चैलेंज करना शुरू कर दिया। आर्टिकल 32 के तहत लोगों ने, ये जो जमींदार लोग थे, इन्होंने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को ही चैलेंज करना शुरू कर दिया, ये कहते हुए कि भाई ये जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है जिसमें आर्टिकल 31 बी और 31 ए लाया गया है, ये अगेन हमारे जो मौलिक अधिकार हैं उनका हनन कर रहा है और पार्लियामेंट के पास कोई ऐसी पावर नहीं है कि कोई ऐसा कानून लेकर आए जिससे हमारे मौलिक अधिकारों का हनन होता है।
मामला पहुंच गया जी सुप्रीम कोर्ट, और वो जो मामले का नाम था वो था Shankari Prasad Singh Deo versus Union of India, 1951 का ये मामला है। ये मामला था जहां पर जमींदारों ने ये चैलेंज किया कि भाई सरकार आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में और आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में लिखा हुआ है कि कोई भी कानून अगर फंडामेंटल राइट्स का हनन करेगा तो उसे वॉइड डिक्लेयर करेंगे, और 13 क्लॉज 2 में तो स्पेसिफिकली लिख दिया कि सरकार ऐसा कानून लेकर ही नहीं आ सकती कि वो हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन करे। जो फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया है, again first constitutional amendment act, act का मतलब क्या हो गया? उनका कहना था जी एक्ट का मतलब हो गया लॉ। आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में यह मना किया गया है कि कोई कानून नहीं लेकर आना जो फंडामेंटल राइट्स का हनन करे। ये फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आ गया माय लॉर्ड, ये एक ऐसा कानून है जो फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहा है, इसे निरस्त करो। इस केस में, किस केस में? शंकरी प्रसाद के केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि भाई ये जो आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में और 13 क्लॉज 2 में ये जो लॉ शब्द का इस्तेमाल किया गया है, ये लॉ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स के ऊपर लागू नहीं होगा। यानी कि आर्टिकल 368 के तहत अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट सरकार ले आती है उसके ऊपर आर्टिकल 13 क्लॉज 2 का कोई प्रभाव नहीं होगा। कोई ऑर्डिनरी लॉ लेकर आया होता सरकार ने, कोई आम कानून लेकर आया होता सरकार ने, और अगर उससे आपके फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा होता तो वो जुडिशियल रिव्यू के दायरे में आता। लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत सरकार कोई अमेंडमेंट एक्ट यानी कि कोई कानून लेकर आ रही है तो वो जुडिशियल रिव्यू के दायरे में नहीं आएगा। सरकार को यहां पे पूरी आजादी है दैट कि वो 368 के तहत कोई भी अमेंडमेंट एक्ट लाके आपके फंडामेंटल राइट्स का हनन कर सकती है। क्या कहा? The court gave the verdict that the term law under article 13 means rules and regulations made in exercise of ordinary legislative power, यानी कि कोई साधारण कानून आता उसके ऊपर आर्टिकल 13 क्लॉज 2 लगता है, कोई constitutional amendment act under article 368 आ गया उसके अंडर, उसके ऊपर ये लागू नहीं होगा। तो पार्लियामेंट ने यहां पर क्या किया? पार्लियामेंट यहां पर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट को लॉ की डेफिनेशन से आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में लॉ की डेफिनेशन से बाहर निकाल देती है और पार्लियामेंट को यहां पर पावर मिल जाती है। सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर यह किया। सो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर क्या किया? सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर बेसिकली हार्मोनिक कंस्ट्रक्शन की जो प्रिंसिपल थी उसे अप्लाई किया, यानी कि ये जो दोनों आर्टिकल्स थे इनमें एक बैलेंस बनाने की कोशिश की। अब हम बात करते हैं सेवनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की, क्योंकि हमने यहां पर देखा कि पहले क्या आया, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया, फिर क्या आया, यहां पर हमने अभी जो केस देखा शंकरी प्रसाद का, उसके बाद क्या आया था, सज्जन सिंह का केस। सज्जन सिंह का केस इसलिए आया क्योंकि उसके बाद सेवनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया। सेवनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत 44 ऐसे कानून जो कि हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहे थे उन्हें सरकार ने उठाकर नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया। उसको चैलेंज करते हुए Sajjan Singh versus state of Rajasthan का केस आया।
लेकिन इस केस में वंस अगेन सुप्रीम कोर्ट ने थ्री इज टू टू की मेजोरिटी से शंकरी प्रसाद की जो जजमेंट थी उसे कंटिन्यू रखा और आर्टिकल 368 को यहां पर फिर एक बार तवज्जो ज्यादा दी इन कंपैरिजन टू आर्टिकल 13, और ये कहा कि अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आ रहा है तो वो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 की डेफिनेशन के हिसाब से लॉ की डेफिनेशन में नहीं जाएगा, यानी कि अगर कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है तो उस पर जुडिशियल रिव्यू नहीं किया जा सकता और उस कानून को निरस्त नहीं किया जा सकता। अब आता है जी अल्टीमेटली गोलकनाथ का केस। गोलकनाथ का ये जो केस था, इसी Golaknath versus state of Punjab का, इसमें सज्जन सिंह के केस के जो डिसीजन था उसी को लगभग यहां पर चैलेंज किया गया था और इसमें 11 जजेस की जो बेंच है सॉरी वो बैठी थी। अब ये जो 11 जजेस की बेंच थी उन्होंने यहां पर पिछली दो जो, जो दोनों जजमेंट्स थी, कौन सी, सज्जन सिंह की और जो इससे पहले की शंकरी प्रसाद की जजमेंट थी, उन्हें ओवरटर्न कर दिया और पार्लियामेंट की पावर को कर्टेल कर दिया। कैसे समझते हैं। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर कहा कि आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में जो लॉ शब्द का इस्तेमाल किया गया है, दोबारा देख लो आर्टिकल 13 क्लॉज 2, बिकॉज उसके बिना ये सारा जो केस है ये अधूरा है। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 क्या कहता है कि parliament shall not make a law which takes away और abridges the rights conferred by this part. And यानी, यानी कि क्या पार्लियामेंट कोई भी ऐसा लॉ नहीं लेकर आएगी जो कि फंडामेंटल राइट्स का हनन करता हो। अब जो गोलकनाथ का केस था उसमें यह स्पष्ट कर दिया गया कि भाई पार्लियामेंट ने अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेकर आया है तो वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट होगा वो आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के हिसाब से लॉ की डेफिनेशन में आएगा। यानी कि अब यहां पर यह कह दिया गया गोलकनाथ की जजमेंट में कि भाई हम यानी कि सुप्रीम कोर्ट जुडिशियल रिव्यू करेगी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स का भी। अगर ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन कर रहे हैं तो हम क्या करेंगे, उसे आर्टिकल 13 क्लॉज 2 के हिसाब से हटा देंगे, उसे वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। सो गोलकनाथ का ये केस था जिसने पहले दो केसेस की जो कहानी थी उन्हें ओवरटर्न कर दिया और पार्लियामेंट के लिए कहा गया कि parliament can not abridge the fundamental rights as they are included in part 3, और अगर पार्लियामेंट किसी भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू ऐसी कोशिश करती है, यानी कि वो हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन करती है, तो वो जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट है उसे हम लॉ की कैटेगरी में गिरेंगे, किसमें, आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में। और आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में जो भी लॉज हैं उनके ऊपर हमने क्या कहा कि हम जुडिशियल रिव्यू कर सकते हैं। सो गोलकनाथ की इस जजमेंट में आर्टिकल 13 को तवज्जो दी गई ओवर आर्टिकल 1968। ये थी गोलकनाथ की जजमेंट जिसमें पहले के दो केसेस को रिवर्स कर दिया गया। गोलकनाथ की जजमेंट आने के बाद फिर से एक बार फ्लड गेट्स खुल जाते हैं, बहुत सारी पिटीशंस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के पास आनी शुरू हो जाती हैं, हाई कोर्ट्स के पास जानी शुरू हो जाती हैं, ये कहते हुए कि गोलकनाथ में ये कह दिया गया कि कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट अगर फंडामेंटल राइट्स का हनन करेगा तो उसे हटाया जा सकता है। तो लोगों ने जाके कहना शुरू कर दिया कि my lord, first constitutional amendment act ने भी हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन किया, फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने भी हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन किया, सेवनटीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जिसने 44 कानूनों को नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया था, उन सबने हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन किया। आप कृपया करके उन सारे के सारे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स का जुडिशियल रिव्यू करो अंडर आर्टिकल 13 क्लॉज 2 और उन्हें वॉइड डिक्लेयर करो। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई इस तरह से तो हजारों पिटीशंस आएंगी और इट इज नॉट पॉसिबल कि उन सबको एंटरटेन किया जा सके। सुप्रीम कोर्ट ने फिर यहां पर क्या किया, एक क्लैरिफिकेशन दी कि हमारी ये जो गोलकनाथ की जजमेंट है जिसमें हम कह रहे हैं कि आर्टिकल 13 क्लॉज 2 की लॉ की डेफिनेशन में क्या आ जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आ जाएगा। ये जो हमारी गोलकनाथ की जजमेंट है इसे हम प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट देंगे, रेट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट नहीं देंगे। सो, पहली बार गोलकनाथ की इस जजमेंट में ऐसा हमें देखने को मिलता है कि प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग की डॉक्ट्रिन भारत में लागू हो गई। बेसिकली प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग की जो डॉक्ट्रिन है ये अमेरिका में तो लागू होती थी, लेकिन गोलकनाथ के इस केस से भारत में भी लागू कर दी गई। प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग का मतलब ये होता है दोस्तों कि अगर सुप्रीम कोर्ट ने या हाई कोर्ट ने कोई डिसीजन दिया तो वो डिसीजन को अगर प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दे दिया जाता है तो इसका मतलब यह है कि जिस दिन डिसीजन दिया उस दिन के बाद से उसका इफेक्ट होगा, उस दिन से पहले जो कुछ भी हो चुका है उसके ऊपर को, उसके ऊपर उसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। सो गोलकनाथ के केस में भी ये कह दिया गया कि भाई ये जो जजमेंट आई है गोलकनाथ की, इसका प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट होगा, यानी कि इससे पहले जो कुछ हो चुका है उसके ऊपर इसका कोई इफेक्ट नहीं होगा। हेंस जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1, 4, 17 जिसके ऊपर ये आरोप लग रहा था कि उन्होंने हमारे फंडामेंटल राइट्स का हनन किया है, वो एज इट इज बने रहेंगे। तो ये थी जी हमारी प्रोस्पेक्टिव ओवर रूलिंग। अब हम बात करते हैं ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की। एक बार चार्ट दोबारा देख लेते हैं। चार्ट में हम क्या सही चल रहे हैं? बिल्कुल सही चल रहे हैं, क्योंकि हमने फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट देख लिया, शंकरी प्रसाद का केस देख लिया, सज्जन सिंह का केस देख लिया, गोलकनाथ का भी केस देख लिया। अब हम बात करेंगे ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट की। दरअसल ये जो ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट था ये पार्लियामेंट का एक जवाब था गोलकनाथ की जजमेंट को। सो बेसिकली ये यहां पर जो है पार्लियामेंट ने जवाब दिया किसको, गोलकनाथ की जजमेंट को, इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत। क्या जवाब था, चलिए देख लेते हैं।
हमने यहाँ पर जो ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट की बात की, उसमें कहा गया आर्टिकल 13 क्लॉज 4 ऐड कर दिया गया और आर्टिकल 368 क्लॉज 4 ऐड कर दिया गया। आर्टिकल 13 क्लॉज 4 क्या कहता है, उसमें स्पष्ट कह दिया गया कि भाई अगर आर्टिकल 13 4 क्या कहता है, देखिए, nothing in this article shall apply to an any amendment of this constitution made under article 368। यानी कि क्या कि भाई आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में जो लॉ लिखा है, आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में जो लॉ लिखा है और कहा गया है कि पार्लियामेंट कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाएगी जिससे फंडामेंटल राइट्स का हनन हो, वो सारी बातें आर्टिकल 368 के तहत जो भी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट्स आएंगे उन पर लागू नहीं होगा। मैं दोबारा इसको बताता हूं। आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में क्या लिखा है, चलो देखते हैं। आर्टिकल 13 क्लॉज 1 में लिखा है, स्पष्ट लिखा है, अभी हमने पढ़ा कि भाई कोई भी ऐसा कानून जो प्री कॉन्स्टिट्यूशनल है, अगर वो फंडामेंटल राइट्स का हनन करता है तो वो वॉइड डिक्लेयर कर दिया जाएगा। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में क्या लिखा है कि भाई स्टेट कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाएगी जो कि फंडामेंटल राइट्स का हनन करे, अगर बनाया तो उसे क्या कर देंगे, वॉइड डिक्लेयर कर देंगे। आर्टिकल 13 क्लॉज 4 जो कि ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट से आया था, उसमें कह दिया पार्लियामेंट ने कि भाई जो 368 के तहत हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेकर आते हैं वो लॉ की डेफिनेशन में नहीं आएंगे। बेसिकली यही बात कही कि भाई वो लॉ की डेफिनेशन में for the purpose of article 13 clause 1 and 2 fall नहीं करेंगे। और अगर हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के थ्रू कोई भी फंडामेंटल राइट का हनन करते हैं या कोई भी फंडामेंटल राइट में यहां पर चेंज लेके आते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में कोई भी बदलाव लेकर आते हैं, तो उसे जुडिशियली रिव्यू नहीं किया जा सकता। आर्टिकल 13 क्लॉज 2 में उसको judiciary के सामने नहीं ले जाया जा सकता, उसे निरस्त नहीं कराया जा सकता। सो ये basically twenty fourth constitutional amendment act की कहानी है। So twenty fourth constitutional amendment act लाई गई थी किसको निरस्त करने के लिए, गोलकनाथ का जो इफेक्ट था, क्योंकि गोलकनाथ में क्या कह दिया था, गोलकनाथ में पार्लियामेंट ने, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा था कि चाहे 368 के तहत भी कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है, judiciary उसको भी रिव्यू कर सकती है, उसको भी हम क्या करेंगे, लॉ की डेफिनेशन में गिनेंगे for the purpose of article 13 clause 2। लेकिन ये ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आया, इसमें दो चेंजेस लाए गए थे, आर्टिकल 13 क्लॉज 4 ऐड किया गया, आर्टिकल 368 क्लॉज 4 ऐड किया गया और स्पष्ट कर दिया गया कि भाई गोलकनाथ की जजमेंट जो है उसको हम निरस्त कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमने कह दिया कि भाई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के ऊपर आर्टिकल 13 क्लॉज 1 या 2 का इफेक्ट होगा ही नहीं। चलो अब हम बात करते हैं उसके बाद क्या हुआ। उसके बाद पार्लियामेंट ने twenty fifth constitutional, twenty six and twenty ninth constitutional amendment act भी ले आया। अब ये, ये भी कुछ गड़बड़ इनमें हमें देखने को मिलती है। गड़बड़ इन द सेंस कि ये भी थोड़े से कंट्रोवर्शियल अमेंडमेंट्स थे और इन सभी को मिलाकर Keshavananda Bharti case में चैलेंज किया गया। सो हम Keshavananda Bharti तक पहुंच रहे हैं फटाफट से। ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट क्या था थोड़ा सा समझ लेते हैं। बेसिकली इसमें सुप्रीम कोर्ट को स्पष्ट रूप से जो सुप्रीम कोर्ट के जो एक पावर को छीन लिया गया था, और वो पावर ये थी कि सुप्रीम कोर्ट यहां पर क्वांटम ऑफ कॉम्पनसेशन डिक्लेयर नहीं कर सकता या डिटरमाइन नहीं कर सकता अगर सरकार किसी की जमीन छीनती है। मतलब, मतलब मान लीजिए अगर सरकार ने आर्टिकल थर्टीन क्लॉज वन, थर्टीन वन, थर्टी वन ए के तहत या थर्टी वन बी के तहत किसी की जमीन छीनी तो सुप्रीम कोर्ट उसमें ये डिसाइड नहीं करेगा कि उसको कंपनसेशन कितनी मिलनी है। फिर उसके बाद ट्वेंटी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में प्रीवी पर्स जो था, जो हमारे अर्स्टवाइल फॉर्मर रूलर्स थे जिनको हमने एक प्रीवी पर्स के तहत क्या दिया हुआ था, कुछ पैसे उनके बांधे हुए थे कि भाई आपको हर साल इतना पैसा देती रहेगी सरकार, क्योंकि उन्होंने अपनी स्टेट्स का भारत के साथ मर्जर किया था। वो प्रीवी पर्स को इन्होंने यहां पर क्या कर दिया, अबॉलिश कर दिया। ट्वेंटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट जो था इसमें केरला के दो एक्ट थे, केरला स्टेट के दो लैंड रिफॉर्म एक्ट थे, उन्हें नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया गया था। अब ये तीनों कंट्रोवर्शियल थे और इन सबको मिलाकर जो है Keshavananda Bharti case में चैलेंज किया गया था। अब आ गया जी हमारा Keshavananda Bharti case, इसे थोड़ा सा ध्यान से पढ़ते हैं। Keshavananda Bharti case की अगर हम बात करें, थर्टीन जजेस का बेंच था जिसने ये केस का डिसीजन दिया, जिसमें जो मेजोरिटी डिसीजन था उसमें इन सभी जजेस ने पार्टिसिपेट किया। चीफ जस्टिस एस एम सिकरी उसमें लीड कर रहे थे, सेवन इज टू सिक्स की जजमेंट आती है। और एक बहुत बड़ा कंफ्लिक्ट जो चल रहा था पार्लियामेंट के बीच में, एग्जीक्यूटिव के बीच में और judiciary के बीच में खास करके, उसे एंड कर दिया गया। और इसमें पार्लियामेंट, सॉरी, जो, जो सुप्रीम कोर्ट है इसमें ये नहीं देखा कि हम आर्टिकल थर्टीन को तवज्जो दें या आर्टिकल थ्री सिक्सटी एट को तवज्जो दें। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने एक बैलेंस बनाने की कोशिश की। सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर हारमोनियस इंटरप्रिटेशन का जो है ये प्रिंसिपल इसे लागू किया। कैसे, चलिए देखेंगे। सबसे पहले फैक्ट्स देख लेते हैं। जो Keshavananda Bharti थे ये एक रिलीजियस इंस्टीट्यूशन के, एक रिलीजियस मठ के आ, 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 जो है वो हेड थे केरला में, और इनके पास वहां पे कुछ जमीन थी। केरला गवर्नमेंट एक कानून लेकर आती है, लैंड रिफॉर्म एक्ट लेकर आती है। उस एक्ट के तहत इनकी कुछ जमीन को छीन लिया जाता है। इन्होंने उस कानून को यहाँ पर चैलेंज किया अंडर आर्टिकल, आई मीन ये कहते हुए कि मेरे जो फंडामेंटल राइट्स टू जो प्रॉपर्टी है उनका हनन हो रहा है, और इसका इन्होंने चैलेंज कर दिया कब, मार्च नाइनटीन सेवेंटी में। इसके बाद हमें देखने को मिलता है कि भाई उन्होंने ये भी बात कही कि भाई right to property and right to religion का, राइट टू इक्वालिटी का, इन सब का हनन हो रहा है। ओके, सो इसके बाद केरला गवर्नमेंट एक और कानून ले आती है, केरला गवर्नमेंट भी यहाँ नहीं रुक रही है, एक और कानून आ जाता है। इसके बाद हमें देखने को मिलता है कि इन द मीन टाइम यहाँ पर ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी आ गया, ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट भी आ गया। यानी कि आप देखते हो कि बहुत लगातार यहाँ पर ऐसे कानून आते जा रहे हैं जो कि फंडामेंटल राइट्स का हनन जिससे हो रहा है। इस सबको यहाँ पर चैलेंज कर दिया गया Keshavananda Bharti के इस केस में, खास करके वो जो, अ, ट्वेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट एक्ट आया उसे यहाँ पर चैलेंज किया गया और जो बाकी सारे यहाँ पर जो लॉज थे उनको यहाँ पर चैलेंज कर दिया गया। सबसे जो बड़ा इशू यहाँ पर कोर्ट को डिसाइड करना था वो ये कि क्या ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट और ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट सही है। अभी हमने ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट देखा जिसमें आर्टिकल थर्टीन क्लॉज फोर ऐड किया गया था और थर्टी थ्री सिक्सटी एट क्लॉज फोर ऐड किया गया था। हमने अभी प्रीवी पर्स वाला वो देखा हमने यहाँ पर। सो ये क्या ये अमेंडमेंट सारी कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है? एक क्वेश्चन तो ये था। क्या दू, दूसरा क्वेश्चन ये था कि क्या पार्लियामेंट के पास अनलिमिटेड पावर है फंडामेंटल राइट्स को क्या करने की, एब्रिज करने की, फंडामेंटल राइट्स को हनन करने की। क्या कंटेंशन थी रिस्पोंडेंट की? अब जो स्टेट ऑफ केरला थी उनकी क्या कंटेंशन थी? उनकी कंटेंशन ये थी, आप सुन के हैरान हो जाओगे, जो स्टेट ऑफ केरला थी उनकी तरफ से ये कहा गया कि भाई पार्लियामेंट के पास अनलिमिटेड पावर है, पार्लियामेंट चाहे तो आपके सारे फंडामेंटल राइट्स ले लें, पार्लियामेंट चाहे तो डेमोक्रेसी को हटाकर उसकी जगह पर कोई और फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी ला सकती है। सो, पूरी पावर यहाँ पर जो है पार्लियामेंट के पास है अंडर आर्टिकल 368, किसी भी हद तक पार्लियामेंट जो है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकती है, ऐसा स्टेट ऑफ केरला के जो यानी कि जो रिस्पोंडेंट पार्टी थी उन्होंने कहा। जो पिटिशनर्स थे उन्होंने कहा कि भाई पार्लियामेंट की जो पावर है वो काफी ज्यादा लिमिटेड होनी चाहिए, क्योंकि आर्टिकल 13 क्लॉज 2 की जो रीडिंग थी उसके हिसाब से फंडामेंटल राइट्स का हनन किसी भी कानून के तहत नहीं किया जा सकता। दूसरा, petition, petitioner says that the constitution gave the Indian citizens freedom which were to subsist forever and the constitution was drafted to free the nation from the future tyranny of the representatives of the people. यानी कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन लाया गया था ये ब्रिटिशर्स की तरह कोई आगे हम पर टायरनी ना करे, आगे हम पर यहाँ पर जो है रूल ना करे, उस, उसको बचाने के लिए लाया गया था, तो फंडामेंटल राइट्स को तो नहीं लिया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा वो यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 24 अप्रैल 1973 की इस जजमेंट सेवन इज टू सिक्स की मेजोरिटी से ये जजमेंट आती है। सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर कहा कि पहली बात तो ये कि पार्लियामेंट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी हिस्से को अमेंड कर सकती है, be it fundamental rights, be it directive principles of state policy, कोई भी हिस्सा है उसे अमेंड किया जा सकता है, no problem in that. But एक चीज का जो जो पार्लियामेंट है उन्हें ध्यान रखना होगा, या एक चीज का जो स्टेट लेजिस्लेचर है उन्हें ध्यान रखना होगा, वो ये कि आप बेसिक स्ट्रक्चर को नहीं छेड़ सकते। There are some basic basic features in the constitution, आप उन्हें नहीं छेड़ सकते। Held that any provision of the constitution can be amended by the parliament in order to fulfill its socio-economic obligations that were guaranteed to the citizens as given in the preamble, provided that such amendment did not change the basic structure of the constitution. Minority का जो यहाँ पर जो छह जजेस थे, इनका कहना था कि भाई पार्लियामेंट के पास सारा कुछ अमेंड करने की पावर नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर पार्लियामेंट की पावर के ऊपर लिमिट लगानी चाहिए। लेकिन मेजोरिटी ने यहाँ पर स्मार्ट प्ले करते हुए क्या कहा, यहाँ पर कहा कि भाई पार्लियामेंट के पास यहाँ पर पावर अनलिमिटेड है, कोई बात नहीं, आप उनको पावर दे दो, सारा कुछ यहाँ पे अमेंड कर सकते हैं, लेकिन बेसिक फीचर जो है उनको नहीं छेड़ सकती पार्लियामेंट। और इसी के तहत यहां पर कहा गया कि जो ट्वेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लाया गया, जिसमें हमने क्या देखा आर्टिकल 13 क्लॉज 4 जिसमें ये लाया गया था, उसको यहां पर वैलिड करार कर दिया। लेकिन ट्वेंटी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जिसमें कहा गया था कि पार्लियामेंट जो है वो जुडिशियल रिव्यू की पावर ले रही है, किसकी, सुप्रीम कोर्ट की जुडिशियल रिव्यू की पावर ले रही है और हाई कोर्ट की जुडिशियल रिव्यू की पावर ले रही है, उसे यहां पर खारिज कर दिया गया, ये कहते हुए कि जो जुडिशियल रिव्यू है that is the basic structure और that is the basic feature of Indian constitution. अब ये बेसिक फीचर या बेसिक स्ट्रक्चर है क्या, चलिए समझ लेते हैं। देखिए, हम जैसे हम एक रूम में बैठते हैं, उस रूम में कुछ पिलर्स होते हैं। ये एक रूम की छत है, इस छत को हमने कुछ पिलर्स से सपोर्ट किया होता है। अब वो पिलर्स के साथ में दीवारें भी बनाई होती हैं, पिलर के साथ में यहां पर ग्लास भी लगा होता है, शीशा भी लगा होता है। शीशे को और ईंटों को अगर ब्रिक्स को हटा दिया जाए तब भी छत नहीं गिरेगी, क्योंकि बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो क्या है, वो पिलर है। That means there these pillars are the basic structure. अगर इन्हें हटा दें तो छत गिर जाएगी, अगर उस बेसिक फीचर को हटा दें, क्या पिलर को हटा दें, तो रूफ विल कोलैप्स। बट जब तक वो पिलर्स हैं तब तक आप ईंटों को जैसे मर्जी इधर उधर करते रहो, दीवारों की जगह पे आपने विंडो बना दी, विंडो की जगह आपने गेट बना दिया, कुछ भी कर दिया कमरे में, फर्क नहीं पड़ता, छत जो है, जो रूफ है वो इंटैक्ट है। यही है बेसिक स्ट्रक्चर। हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि there are some basic structures, आप उन बेसिक फीचर्स को नहीं हिला सकते, उनके बिना हमारा कॉन्स्टिट्यूशन की जो आइडेंटिटी है वो ध्वस्त हो जाएगी। उन फीचर्स का ध्यान रखते हुए उसके अलावा आप जो मर्जी चेंज लेकर आओ कॉन्स्टिट्यूशन में, हमें कोई दिक्कत नहीं है। अब सवाल उठता है कि बेसिक फीचर्स में आ क्या क्या जाएगा।
ये एक ऐसा कंसेप्ट है कि बेसिक फीचर्स में क्या क्या आ जाएगा जिसका जवाब तुरंत सुप्रीम कोर्ट ने नहीं दिया, जो कि एवर इवॉल्विंग है, जिसमें कई सारी चीजें और इसके बाद जो जजमेंट Keshavananda Bharti के जो बाद जजमेंट्स आई हैं उनमें कई सारे फीचर्स को सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया कि ये बेसिक स्ट्रक्चर है, ये बेसिक स्ट्रक्चर नहीं है। So that is a question जो कि बाद में हमें देखने को मिलता है। ओके, सो ये यहां पर था जी बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन। अब क्या-क्या फीचर्स यहां पर ऐड हुए हैं वो भी दो चार देख लेते हैं फटाफट से। कुछ आप भी आ, सोच के रखिएगा, जैसे कि सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, डेमोक्रेसी हो गया, रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट हो गया। ये सारे जो फीचर्स हैं फंडामेंटल राइट्स में भी हम देखते हैं, freedom to speech and expression हो गया, freedom to life and liberty हो गया, ये सारे जो हैं हमारे बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट माने गए हैं। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने जो वो प्रॉपर एक लिस्ट बार-बार हमें देखने को मिलती है, वो बेसिक फीचर्स बार-बार डिक्लेयर किए जाते हैं, उनको छोड़कर पार्लियामेंट जो है कुछ भी यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज ला सकती है। तो ये थी Keshavananda Bharti case की जजमेंट, ये थी बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन, और ये पूरी जर्नी आपने मेरे साथ यहाँ पे तय की। आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आई होगी। अगली वीडियो में फिर एक बार मिलेंगे दोस्तों। Till then thank you and have a great day ahead. Thank you.